आप सभी भक्तों को चैत्र नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं और राधे राधे सभी भक्तों को कहते हैं। नौ दिनों तक माँ पृथ्वी पर अपने भक्तों के बीच निवास करती हैं। जो सच्चे मन से नवरात्रि में देवी के नौ स्वरूपों की आराधना करता है, माता उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। तो मैंने नवरात्रों में किस तरीके से पहले घट स्थापना की है, माता कैसे विराजमान की हैं, तो देखिए हमने एक पहले चौकी ले ली है और चौकी के ऊपर एक लाल कलर का कपड़ा बिछा लिया है। हमें लाल कपड़ा ही बिछाना है चौकी के ऊपर। और सबसे पहले हम ज़मीन पर एक स्वास्तिक बना लेंगे। स्वास्तिक के ऊपर फिर हम इस चौकी को विराजमान करेंगे। पहले इस जगह की हम शुद्धि करेंगे। इस तरीके से आप किसी से भी हल्दी डालकर या फिर कुमकुम डालकर उसको अच्छे से शुद्ध कर लीजिएगा। उसके बाद हम ज़मीन पर स्वास्तिक बनाएंगे। रोली से हम इस तरीके से एक स्वास्तिक बना लेंगे। स्वास्तिक हर कार्य में बहुत ही शुभ माना जाता है, तो कोई भी धार्मिक कार्य करने से पहले आप स्वास्तिक अवश्य बनाएं। तो इस तरीके से हम पहले रोली से स्वास्तिक बना लेंगे। तो मैंने सबसे पहले स्वास्तिक बना करके एक चौकी के ऊपर लाल कलर का कपड़ा बिछा दिया है और इस चौकी को हम इसके ऊपर रख देंगे। आप चाहो तो चौकी के ऊपर भी स्वास्तिक बना सकते हो, फिर उसके ऊपर आप कोई भी लाल कलर का कपड़ा बिछा सकते हो। अब हम थोड़े से चावल रख करके उस पर माता को विराजमान करेंगे। तो आप कोई भी तस्वीर या फिर आप मूर्ति ले सकते हैं। तो मेरे पास ये पीतल पीतल की माता की, दुर्गा माँ की मूर्ति है, तो मैं इसको विराजमान करूँगी। और थोड़े से अक्षत रखकर अब हम गणेश जी विराजमान करेंगे। तो इस तरीके से हम पहले कलावा इस पर लपेट लेंगे। तो हमारे पास अगर गणेश जी हैं तो गणेश जी की मूर्ति रख सकते हैं आप। अगर आपके पास गणेश जी नहीं हैं तो सुपारी रूप में आप गणेश जी का आवाहन कर कर उनको विराजमान कर सकते हैं। हमने थोड़े से अक्षत रख दिए हैं, उसके ऊपर विराजमान करेंगे गणेश जी को। तो उसके बाद अब हम कलश की स्थापना करेंगे। तो कलश के लिए भी हमें थोड़े अक्षत रख के उसके ऊपर फिर हमें कलश विराजमान करना है। तो देखिए इस तरीके से हम चावल का स्वास्तिक बना लें, या फिर आप कोई भी अगर स्वास्तिक नहीं आता है आपको तो फिर आप इस तरीके से रख करके चावलों को पुष्प बनाकर उसके ऊपर आप रख सकते हैं। तो कलश भरने के लिए आप कोई भी स्टील का, पीतल का कोई भी आप पात्र ले सकते हैं, लोटा ले सकते हैं। आप वैसे मिट्टी का जो बर्तन होता है बहुत ही शुभ माना जाता है और उस पर स्वास्तिक आप अवश्य बनाएं। तो मैंने इस पर स्वास्तिक बना दिया है और हमें इस जल में शुद्ध जल लेना है, हमें पूरा भर लेना है। और एक सुपारी, हल्दी, लौंग और इलायची और एक सिक्का, इसमें एक रुपया ये डाल देंगे हम। खाली हमें नहीं रखना है। और कुमकुम का तिलक करके जल को और इस तरीके से हम अक्षत भी अर्पण करेंगे।
तो इस तरीके से हम कलश को स्थापित करेंगे। कलश हमेशा माँ के सीधे हाथ की तरफ हमें विराजमान करना है। जिस तरफ माँ का शेर होता है ना, उस तरह उस तरफ हमें ये कलश रखना है, माँ के सीधे हाथ की तरफ। तो देखिए हमने उसके ऊपर नारियल रख दिया है। नारियल रखने के बाद अब हम इनको अपने भाव रूप में स्नान कराएंगे देवी देवताओं को। तो हमने इस तरीके से माता रानी और कलश सभी चीज़ों को स्नान करा दिया है। अब हमें जौ बोने के लिए हमें एक मिट्टी का पात्र चाहिए होगा। तो मैंने ये साफ शुद्ध मिट्टी ले ली है, इसमें कोई कंकड़ पत्थर हो तो वो आप छान लीजिएगा मिट्टी को। और मैंने ये जौ पूरी रात इनको भिगो दिया था, जिससे ये अच्छे से फूल जाएं और अच्छे से ये उगाएं। तो ज्वार खेती बोने के लिए आप पहले से ही ज्वारों को इनको भिगो दें रात को, तो ये अच्छे से निकल आते हैं आसानी से। तो देखिए इस तरीके से पहले थोड़े से जौ, पहले मिट्टी डालिएगा, फिर जौ डालने के बाद फिर थोड़ी सी मिट्टी इनके ऊपर डाल करके फिर आप थोड़े से जौ डालिएगा। इस तरीके से आप जो बोएंगे, हमने जो जौ बोए हैं उसका भी हम पूजन करेंगे। कुमकुम और अक्षत चढ़ा करके हम सभी माता के और गणेश जी के और कलश के हम तिलक करेंगे और अक्षत भी अर्पण करेंगे। और वस्त्र के रूप में हम कलावा अर्पित करेंगे गणेश जी को और माता रानी को हम चुनरी चढ़ाएंगे। तो देखिए ये चुनरी है, आप चुनरी माता माता रानी के लिए एक अवश्य लाइएगा, उनको ज़रूर अर्पण कीजिएगा। तो इस तरीके से हमने माता को पुष्प अर्पण किए हैं। सभी देवी देवताओं को आप पुष्प अर्पण कीजिएगा, कलश को भी और गणेश जी भगवान को, और जो आपने जो बोए हैं उसमें भी सभी को पुष्प अर्पण कीजिएगा। माता रानी को लाल पुष्प अवश्य चढ़ाइएगा। माता रानी को लाल रंग बहुत ही प्रिय होता है। तो इस तरीके से गुलाब के फूल या कोई भी लाल कलर का आप पुष्प ले सकते हैं। उसके बाद हम अग्नि का आवाहन करेंगे, अग्नि देव की पूजा करेंगे। तो हमने ये रोली और अक्षत चढ़ा करके और अग्नि को भी हम पुष्प चढ़ाएंगे। तो इस तरीके से हमने अग्नि को स्थान दिया है। और उसके बाद हम फल अर्पण करेंगे। ऋतु के अनुसार जो भी आप फल लाए हों उनका भोग लगाइएगा। और माता रानी को सोलह श्रृंगार अवश्य चढ़ाइएगा। और माता रानी को बतासे का भोग अवश्य लगाएं। माता रानी को बतासे बहुत ही प्रिय होते हैं। माता रानी का प्रिय भोग बतासे और लौंग है। और आपके पास कोई भी मेवा है तो माता रानी को मेवा का भोग लगा सकते हैं, गणेश जी को इलायची का भोग लगा सकते हैं।
और छोटा सा एक हवन ज़रूर करना होता है हमें नवरात्रि में। गाय के उपले को सुलगा करके हमें हवन छोटा सा करना है। पूरे नौ दिनों तक हमें ये हवन करना होता है। आप दोनों समय नहीं कर सकते हैं तो आप एक समय सुबह में करिएगा। और लौंग के जोड़े हमें इस तरीके से घी में डुबो करके फिर दो लौंग के जोड़े हमें चढ़ाने हैं। और लौंग के जोड़े हमेशा हमें फूल वाली ही लौंग हमें लेनी है हवन में चढ़ाने के लिए। आप इसमें ज्वारे भी चढ़ा सकते हैं, सामग्री भी चढ़ा सकते हैं। बहुत से लोग बड़ा हवन करते हैं तो उन्हें सामग्री की भी आवश्यकता आवश्यकता पड़ती है। और आप इसमें इलायची, बतासे बतासे भी अवश्य चढ़ाइएगा। जो भोग में माता रानी को आपने चढ़ाए हैं वही वाले बतासे। तो देखिए मैंने बतासे भी चढ़ा दिए हैं और सामग्री भी और जो भी उसमें सामग्री में सारी चीज़ें मिली हुई होती हैं तो मैंने वो सामग्री चढ़ा दी है। मैं पहले से ही मिला करके सारी चीज़ें रख देती हूँ और इस तरीके से हमने देखिए हमारे घर माता रानी का प्रवेश हुआ है। तो जब हमने छोटा सा हवन किया तो इस तरीके से एकदम से ये जो हमने हवन किया उसकी अग्नि एकदम से हिलने लगी अचानक से। और तो हमें ये, हमने ये एहसास किया, महसूस किया कि हमारे घर माता रानी पधारी हैं स्वयं, वरना ऐसा अब तक मैं पूजा करती हूँ पर ऐसा नहीं हुआ है। तो इस तरीके से हमने तिलक भी और अक्षत भी माता रानी को अर्पण किए। तो माता रानी आपके घर किसी भी रूप में आ सकती हैं, बस आप मन में विश्वास और श्रद्धा रखिएगा। हमने पुष्प अर्पण कर दिए हैं माता रानी को। मैंने बहुत ही सादा सिंपल तरीके से माता रानी की स्थापना की है, ज़्यादा मुझे नहीं आता है और ना मैंने ज़्यादा किया है। तो इस तरीके से सादा सिंपल तरीके से मैंने माता रानी की आराधना करके माता रानी को स्थापित किया है घर में। उसके बाद हम माता रानी की आरती करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने माता रानी की आरती भी की है। ये जो आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं तो हम बाद में करते हैं, तो आपको जो भी आरती आती है तो आप उसकी माता रानी की आरती गा सकते हैं। माता रानी की आरती तो लगभग सभी को ही आती होगी। तो माता रानी की आरती करने के बाद ये आरती हमारी जब पूरी हो जाएगी तो सारे घर में इस आरती को हम इस धुएँ को, या आप चाहो तो हवन जो आपने किया है उसके धुएँ को सारे घर में घुमा सकते हो। आप चाहो तो आरती को भी आप सारे घर के कोनों में ले जा कर के घुमा सकते हैं। फिर उसके बाद सारे घर के सदस्यों को ये आरती आप दे दीजिएगा, जिससे हमारा घर शुद्ध और सकारात्मक ऊर्जा बनी रहे हमारे घर में। और इस तरीके से जल के छींटे लगाएंगे हम, अग्नि को, दीपक दीपक की अग्नि को शांत करेंगे। और मैं दुर्गा चालीसा का पाठ करती हूँ, तो आप जो भी आप पाठ करना चाहो उसके बाद पाठ कर सकते हो और आरती को सभी घर के सदस्यों को दे दीजिएगा। और अपनी पूजा के लिए क्षमा याचना कीजिएगा माँ से, अगर हमारी पूजा में कोई त्रुटि हमसे गलती हुई है तो उसके लिए क्षमा कीजिएगा और अपनी प्रार्थना करिएगा, आपने जो भी मनोकामना मांगी है उसको पूर्ण करें माता रानी। आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली VIDEOS. आप सभी को जय माता दी।